गाइस, बहुत सारे लोग मुझे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं कि एग्जैक्टली IT क्या होता है या फिर जो information technology वो क्या होती है, IT में काम क्या होता है, IT sectors क्या होता है, IT के डिपार्टमेंट्स कौन से होते हैं, IT का टेक्नोलॉजीज क्या क्या है, IT के सर्टिफिकेशंस कौन कौन से हैं, IT के लिए बुक्स कौन से रेफर करनी चाहिए, IT के लिए इंस्टीट्यूट कौन सा चाहिए, IT के लिए कंपनी कौन सी चॉइस करनी चाहिए, IT के लिए बेस्ट करियर ऑप्शंस क्या है या बेस्ट डिग्री प्रोग्राम्स क्या है। बहुत सारे कमेंट्स, सारे कमेंट्स मैंने शॉर्टलिस्ट किए, सारे कमेंट्स मैंने देखे और सोचा सबके लिए एक वीडियो बनाएंगे, उस वीडियो में सारी चीज़ें एक्सप्लेन करेंगे। सो स्टार्ट से एंड तक जब ये वीडियो देखेंगे तो डेफिनेटली IT के बारे में कुछ बेसिक टर्म्स है जो आपको क्लियर हो जाएंगे और उस टर्म के थ्रू आप बेसिक कुछ बहुत सारी चीज़ें जो आप लर्न कर पाएंगे और उसके थ्रू डिसीजंस ले पाएंगे। सो, सबसे पहले IT को information technology कहा जाता है, बट IT को बहुत सारे लोग कंप्यूटर ब्रांच मान लेते हैं। सो, एक बेसिक डिफरेंस है, जब आप कंप्यूटर साइंस देख रहे हैं या फिर कंप्यूटर इंजीनियरिंग और एक information technology की बात कर रहे हैं, सो दोनों में डिफरेंस है, बहुत सारा डिफरेंस है। और ये डिफरेंस क्या है आगे चल के मैं सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो बेसिकली जब भी कोई बंदा इंजीनियरिंग को एडमिशन लेता है, डिप्लोमा को एडमिशन लेता है या फिर कोई ऐसा सर्टिफिकेशंस करना चाहता है, तो उसके मन में होता है कि मुझे information technology में जाना है, बट वो कंप्यूटर के कोर्स के रिलेटेड या फिर कंप्यूटर के बारे में सोचता है, जैसे कोडिंग हो, P H P, dot net, Java, Oracle, Python, बहुत सारी चीज़ें जिनकी ओर उसका थिंकिंग चला जाता है कि यस एग्जैक्टली ये IT हो सकता है। बट ये IT नहीं है गाइज। IT में बहुत सारे सेक्टर्स है, बहुत सारे मतलब बहुत सारे सेक्टर्स है और उनमें भी बहुत सारे सब सेक्टर्स है। अगर आप करियर करना चाहते हो, सैलरी कमाना चाहते हो इन लैक्स, तो भी आप उन सब सेक्टर के एक पॉइंट पे करियर कर सकते हो, एक पॉइंट पे सैलरी कमा सकते हो। तो मैंडेटरी नहीं है कि आपको एग्जैक्टली सारे कोडिंग्स आने चाहिए, सारे कंप्यूटर प्रोग्राम्स आने चाहिए, या फिर ये भी मैंडेटरी नहीं है कि आप कोडिंग या प्रोग्राम में एक्सपर्ट होने चाहिए तभी आप IT में करियर कर सकते हो। सो सिंपल सी चीज़ें, कुछ बातें हैं जो इस वीडियो के एंड तक आपको अगर जस्ट आप जस्ट एक चीज़ें लर्न करेंगे, क्योंकि जब तक कि वीडियो एंड होगा आप कुछ मत थिंक कीजिए, जस्ट आप इसको रीड करते रहिए या फिर सुनते रहिए कि आपको बेसिक चीज़ें तो मैं बताने वाला हूँ। तो गाइज मैंने फर्स्टली कहा कंप्यूटर साइंस और information technology में बहुत डिफरेंस होता है। कंप्यूटर साइंस में आपको सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं related with codings, C, C plus plus, Java, P H P या फिर आप एच टी एम एल। तो आ, ये जो coding related, web development related, application development related, या फिर आप बात कर सकते हैं कि कोई प्रोग्राम डेवलप करना है, कोई एप्लीकेशन है ना, तो उसके अकॉर्डिंग जो भी प्रोग्रामिंग्स होते हैं, जो भी सिंटैक्सेस होते हैं, सारे सिंटैक्सेस सी या फिर जो भी कंप्यूटर इंजीनियरिंग है उसमें पढ़ाए जाते हैं। इंटायर subject उनका उस फील्ड में होता है। लेकिन जितने भी बच्चे होते हैं ना जो information technology में आते हैं, तो information technology में सब सेक्टर्स है दूसरे। आप कोडिंग भी सीख सकते हो, अगर आप information technology में आना चाहते हो तो आप कोडिंग भी सीख सकते हो, बट उसके अलावा कुछ ऐसे एडिशनल सब्जेक्ट्स हैं जो आपको इंटरेस्टेड है, अगर आप कोडिंग में इंटरेस्टेड नहीं हो।
बहुत सारे कंप्यूटर के लोग ही हुए जो कोडिंग में इंटरेस्टेड नहीं है, बट वो अदर सेक्टर्स में इंटरेस्टेड है। तो वहाँ पे उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी कि वो उस सेक्टर्स में आ सकते हैं, जिस सेक्टर्स का हम स्पेशली आई एम एस कहते हैं। I am S का मतलब होता है यहाँ पे कि इंफॉर्मेशन का जो मैनेजमेंट सेक्टर्स है, इस सेक्टर्स के अंडर, अ, हम, अ, बहुत सारी चीज़ें, अ, चेक कर सकते हैं। जैसे हम, अ, कुछ, अ, सर्वर डेवलपमेंट की बात करते हैं गाइस, कुछ नेटवर्क डेवलपमेंट होता है। सर्वर में भी बहुत टाइप्स है, विंडोज़ का सर्वर है, लिनक्स का सर्वर है। अगर हम नेटवर्किंग के लिए बात करेंगे तो नेटवर्क एडमिन के लिए भी पोजीशन है। हम टेलीकॉम सेक्टर्स की भी बात कर सकते हैं, नॉक सेक्टर्स की भी बात कर सकते हैं, या फिर जितने भी एडवांस टेक्नोलॉजी है जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, डिजिटल का प्लेटफॉर्म्स हो, या फिर, अ, मशीन लर्निंग हो, इन सारे प्लेटफॉर्म को अगर हम कैस्केड करें तो ये पूरा जो प्लेटफॉर्म्स बन जाता है, इसको हम स्पेशली information technology बोलते हैं। तो इसको अगर हम एक्सपांड करेंगे तो बहुत सारे सब सेक्टर्स निकलेंगे, जिसमें से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक सब सेक्टर्स है, उसमें भी एक अलग से सब सेक्टर्स है कि आप रोबोटिक्स या फिर, अ, किस में जा रहे हो, किस फील्ड में जा रहे हो, एरोनॉटिक्स, किसी फील्ड में जाओ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फैक्टर में, आप उसमें थ्रू आउट लाइफ करियर कर सकते हो, थ्रू आउट लाइफ पैसे कमा सकते हो इन लैक्स, वो भी वेल सेटल करियर करके। तो information technology में भी जब भी कोई बंदा एंट्री करता है, मान लीजिए आपका इंजीनियरिंग कंप्लीट हुआ है या फिर आपका डिप्लोमा या फिर जस्ट आप टेंथ ट्वेल्थ पास आउट हो और आप information technology का कोई कोर्स कर रहे हो, तो आपके सामने थोड़े से ऑप्शंस आते हैं। लोग बोलते हैं आप विंडोज़ करो, आप नेटवर्किंग करो, या फिर आप सी सी एन ए है ना, या फिर रेड हैट करो, थोड़े से ऑप्शंस रखे जाते हैं। बट अपार्ट फ्रॉम that आपके पास बहुत बड़ा सेक्टर है जो सब सेक्टर्स में आता है। तो यहाँ पे, अ, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स की बात करेंगे तो जो डिजिटल मार्केटिंग है उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में बहुत सारी चीज़ें हैं, मशीन लर्निंग में भी बहुत सारी चीज़ें जो आप एज अ IT के सेक्टर्स का पार्ट बोल के कर सकते हो। जब मैंने 2015 में एज अ information technology में कोर्सेज स्टार्ट किए थे, तब मैंने तीन सर्टिफिकेशंस उस टाइम कंप्लीट किए, एम सी एस से, सी सी एन ए और R S C red hat का सर्टिफिकेशंस। उसके बाद मैंने मशीन लर्निंग कंप्लीट किया, बट ये खुद होके कंप्लीट किया कि मशीन लर्निंग एक मुझे इंटरेस्टेड एरिया था कि यहाँ पे क्या होता है। उसके बाद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे भी मैंने बहुत सारी रिसर्च स्टडी की है कि किस तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है, या फिर जितने भी एम्बेडेड सिस्टम्स है, हालांकि मेरा इलेक्ट्रॉनिक्स हो चुका था, मुझे information technology का नॉलेज था, तो जितने भी एम्बेडेड सिस्टम्स है वो किस तरह से कैस्केड है या फिर किस तरह से डिज़ाइन है विद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो ये भी एक चीज़ है जो आप, अ, यहाँ पे कर सकते हो। और करियर के लिए बहुत अच्छे, क्योंकि टी सी एस, विप्रो, कैपजेमिनी ये कंपनीज है जो स्पेशली इन टेक्नोलॉजीज़ के ऊपर लोगों को लेती है गाइस। बट करने के लिए ना थोड़ा सा डेडिकेशन, जैसा मैं बात करता हूँ, आप अगर मशीन लर्निंग सीख रहे हो तो मशीन लर्निंग सीखते टाइम आपको प्रॉपरली वो कोर्स ज्वाइन करना है, प्रॉपरली ड्यूरेशन कंप्लीट करने, क्लासेस कंप्लीट करने, उनके थियोरेटिकल सब्जेक्ट्स पूरी तरह से जब तक समझ में नहीं आते तब तक आपको लर्न करने और बाद में प्रैक्टिकल पे फोकस करने। चार चीज़ें आ गई तो आप कोई भी इंटरव्यू क्रैक करके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे ज्वाइन हो सकते हो। T C S, Wipro, Cognizant, Capgemini, एक कंपनीज है जो इस टेक्नोलॉजी पे काम करती है और उनको इस टेक्नोलॉजी के लोग चाहिए जो कि रिसेंटली मार्केट में नहीं है। बहुत सारे लोग हैं जो क्लाउड कंप्यूटिंग या फिर हम डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे काम कर रहे हैं, बट इन से इन टेक्नोलॉजीज पे मशीन लर्निंग या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बहुत कम मैन पावर है। और अभी रिसेंटली जो प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं या फिर रिसेंटली जो डेवलपमेंट हो रही है टोटली इस सेक्टर्स में ही हो रही है। तो IT का या फिर जो information technology का ये भी एक पार्ट है जहाँ पे आप ये चीज़ें कर सकते हो। सो, मैंने अभी तक जस्ट आपको डिफ्रेंशिएशन बताया है कि कंप्यूटर साइंस और information technology में क्या-क्या चीज़ें हो सकती है गाइस। अभी IT में भी सब सब सेक्टर्स है, बहुत सारे सब सेक्टर्स है। जैसे एग्जांपल लेते हैं एमसीएस या फिर विंडोज़ एडमिन का। तो जब कोई सर्वर होता है गाइस विंडोज़ का या फिर माइक्रोसॉफ्ट, तो उस सर्वर को मैनेज करने के लिए एक एडमिन लगता है, जिस एडमिन को हम विंडोज़ एडमिन कहते हैं। अभी उस विंडोज़ एडमिन के लिए अनदर से एक सपोर्ट लगता है नेटवर्किंग का, उसको नेटवर्क एडमिन कहते हैं। उसके अकॉर्डिंग एंटीवायरस के लिए सपोर्ट लगता है तो उसको एक एंटीवायरस एडमिन कहते हैं। उसके अकॉर्डिंग आप एक्सचेंज सर्वर जो आउटलुक ये वो होते हैं उनको एक्सचेंज एडमिन कहते हैं। तो ये जो सारे सब सेक्टर्स हैं ये IT में आते हैं। तो अगर आप IT में एज एडमिन भी बन जाते, विंडोज़ का सर्टिफिकेशंस कर लेते या फिर माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज का सर्टिफिकेशन कर लेते या फिर किसी एंटीवायरस का पर्टिकुलर सर्टिफिकेशंस कर लेते, नेटवर्किंग का सर्टिफिकेशंस कर लेते, तो IT के एक छोटे से सेक्टर में भी एज एडमिन बोल के करियर स्टार्ट कर सकते हो। उसके नीचे बात करेंगे गाइस तो IT के नीचे भी एक सर्विस डेस्क होता है जहाँ पे टेक्नीशियंस की ज़रूरत होती है। information technology के ही बंदे वहाँ पे भरे जाते हैं। Tech support, desktop support, technical help desk, ये सारे जो प्लेटफॉर्म्स है तो इन प्लेटफॉर्म्स में भी IT के ही लोग भरे जाते हैं, तो वहाँ पे भी आपको IT के जॉब्स मिल सकते हैं। एडवांस जो भी फायरवॉल हुआ, राउटिंग्स हुआ, स्विचिंग, ट्रंकिंग, ये सारे जितने भी नेटवर्किंग के प्रोटोकॉल्स है उन पे काम करने के लिए भी नेटवर्क इंजीनियर के अलग-अलग लेवल्स की ज़रूरत होती है। सिक्योरिटी के लिए सिक्योरिटी का जो नेटवर्क इंजीनियर है उसकी ज़रूरत होती है। अगर आप फायरवॉल कॉन्फ़िगर कर रहे हो तो उसके लिए एक advance C C N A plus भी जो कोई बंदा हो वो चीज़ें कर सकता है, तो ऐसे इंजीनियर्स की ज़रूरत होती है। तो IT में ये भी जॉब्स आप वहाँ पे कर सकते हो। डिजिटल मार्केटिंग भी आप कर सकते हो अगर आप information technology का सर्टिफिकेशन कंप्लीट कर रहे हो। तो बहुत सारी कंपनीज है जो वेबसाइट डेवलप कराती है या फिर आपके कंटेंट को रैंक कराती है, आपके कंटेंट का सारा डेटा वो हैंडल करती है। तो इन that case वहाँ पे उनको ऐसे लोग चाहिए जो एस में एक्सपर्ट हो, डेटा एच टी एम एल या फिर जो भी जावा, पी एच पी, जिस बेस पे भी वो काम कर रहे हैं उस टेक्नोलॉजी पे वो एक्सपर्ट हो, ऐसा उनका कहना है गाइस। तो IT में अलग-अलग सेक्टर्स है, अलग-अलग टेक्नोलॉजी है, उसके अकॉर्डिंग अलग-अलग चैलेंजेस भी है। जैसे बात करते हैं विदाउट सर्टिफिकेशंस, विदाउट सर्टिफिकेशंस अगर कोई बंदा IT में एंट्री करता है तो वो क्या कर सकता है, कितने लेवल पे काम कर सकता है। बहुत सारे बंदे हैं ना जो विदाउट सर्टिफाइड है, डेस्कटॉप सपोर्ट में काम कर रहे हैं पाँच साल छः साल, ग्रोथ नहीं मिलती है। मैं कहता हूँ हमेशा के सर्टिफिकेशंस करो, तब आपको नॉलेज मिलेगा, नॉलेज के बेस पे आप डेफिनेटली IT में ग्रो कर सकते हो। एक वो सीढ़ी के जैसा है गाइस, जैसे आपको नॉलेज मिलता है, आप एक सीढ़ी आगे चलते हो तो आपकी सैलरी भी बढ़ती है, आपका एक्सपीरियंस पोजीशंस भी बढ़ते हैं, और एक सीढ़ी चलते हो सैलरी बढ़ती है, पोजीशंस एक्सपीरियंस बढ़ता है। ऐसा करते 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 गाइज आप एक टॉप लेवल पे पहुंच जाते हो जहाँ पे आपकी सैलरी इन लैक्स रह सकती है। तो ये चीज़ें भी IT में हो सकती है, बट उसके लिए भी प्रॉपर वे से आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी, आपको डेडिकेशंस करना पड़ेगा। सो गाइज इस वीडियो में मैं इतनी ही चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। आगे का जो वीडियो होगा टोटली IT के रिलेटेड होगा, सब्जेक्ट्स, टॉपिक्स, उनके जॉब्स किस तरह से मिलेंगे, करियर किस तरह से करेंगे, कोर्सेज कहाँ पे करेंगे, इस टॉपिक को लेकर हम डिस्कस करेंगे। सो इस वीडियो में इतने ही guys, thank you so much, bye bye, take care.